जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए इस विशेष अंक में हम बात करते हैं तुला राशि के जातक जून के महीने में क्या विशेष उपाय करें और ये उपाय कौन-कौन कर सकता है। जिनकी जन्म से तुला राशि है, तुला लगन है या पुकारते नाम के हिसाब से आपकी तुला राशि बनती है। बहुत बड़ी राशि है, मामूली राशि नहीं है, इसलिए उपाय हर महीने के आप लोग करते जाएंगे तो आपको नेचुरली लाभ प्राप्त होता जाएगा। जब जब ग्रह बदलते हैं तब तब जीवन में बदलाव आता है। ग्रह रोज नहीं बदलते हैं, इसलिए हमें रोज किसी उपाय की भी ऐसी आवश्यकता नहीं होती। हाँ, अपनी भक्ति पूजा पाठ रोज करिए, लेकिन राशि से संबंधित डरने की आवश्यकता रोज नहीं होती है, क्योंकि ग्रह रोज नहीं बदलते हैं। अब देखो जून की हम बात कर लेते हैं। जून में देखिए ग्रह किस किस प्रकार से बदल रहे हैं, आप एक नज़र देखें। सूर्य 15 जून से मिथुन राशि में चले जाएंगे। सूर्य एक महीना एक राशि में रहते हैं, तो मोटी सी बात हो गई कि सूर्य तो एक महीने बाद ही बदलेंगे, अब रोज नहीं बदलते। मंगल पूरा महीना मंगल कर्क राशि में रहेंगे, कोई राशि परिवर्तन नहीं है। बुध, बुध 7 जून से वृषभ राशि में पदार्पण कर जाएंगे। बृहस्पति कोई राशि परिवर्तन नहीं है, मेष में चल रहे हैं, मेष में ही रहेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। शुक्र, शुक्र भी पूरा जून कर्क राशि में ही रहेंगे, कोई राशि परिवर्तन नहीं है। हाँ, अभी मैं आपको थोड़ा बिफोर टाइम ये राशि का बता रहा हूँ, तो 30 मई से शुक्र जो हैं वो आपकी राशि के स्वामी हैं। 30 मई से वो मिथुन राशि से निकल करके कर्क राशि में चले जाएंगे। यदि आप हमारी वीडियो ये जून में देखेंगे तो जून में शुक्र का भी कोई राशि परिवर्तन नहीं होगा, मई में वो कर चुके होंगे। शनि, राहु, केतु, किसी भी प्रकार से कोई राशि परिवर्तन इन तीनों ग्रहों का भी नहीं है, इसलिए बहुत ज़्यादा आप लोग डरा ना करें, अपने इष्ट पर विश्वास रखें, अपने भगवान पर विश्वास रखें। आइए अब हम बात करते हैं आपकी राशि के बारे में। विशाल राशि है, बड़ी राशि है, अच्छी राशि है और कहीं ना कहीं जिंदगी में एक झटका आपको ऐसा ज़रूर लगता है कि जिसमें आप कर्रा उठते हैं। कहीं से बड़ा धोखा, बड़ा नुकसान जीवन में एक बार इस राशि को उठाना पड़ता है। खैर, लेकिन फिर भी आप में वो सामर्थ्य है कि उस झटके को आप लोग झेल जाते हैं।
और जून में थोड़ा नेत्र भय, नींद समस्या और नींद न आने की समस्या आपको बन सकती है। चोट दुर्घटना से हल्का सा सावधान रहें, प्रभु पर विश्वास रखें। शत्रु के ऊपर जून के महीने में विजय प्राप्त होगी, संतान का सुख मिलेगा और कारोबार में कहीं ना कहीं आपको वृद्धि उत्पन्न होती नजर आएगी। तारीखें होती हैं हर महीने में, उनमें हमें सावधान रहना होता है, तो वो तारीखें भी नोट करें कि कौन-कौन सी जून के महीने की तारीखें हैं जिनमें हमें सावधान रहना है। लिखें सात जून, आठ, सोलह, सत्रह, छब्बीस और सत्ताईस। इन तारीखों में किसी से मुंह जोरी नहीं करना है, प्रेम से शांति से काम लीजिए, आपके लिए सब कुछ अच्छा रहेगा। आइए अब हम करते हैं आपके लिए उपायों की बात। उपायों में आपकी राशि है तुला, स्वामी शुक्र, रंग सफेद। प्रत्येक शुक्रवार सफेद रंग का कोई भी वस्त्र या रुमाल आप अपनी जेब में रखना शुरू करें, केवल शुक्रवार। और शुक्रवार में, किसी भी शुक्रवार में, मेरे ख्याल से आपको पांच शुक्रवार मिलेंगे जून में, तो आपको पांचों शुक्रवार में से किसी भी एक शुक्रवार में उबला हुआ चावल पक्षियों को खिलाना है। कितना भी आप उबाल सकते हैं, छत पे रख सकते हैं, पार्क में रख सकते हैं, किसी फील्ड में रख सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। सफ़ेद चावल उबला हुआ खिलाइए, ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बरसेगी। और एक चीज़ और ध्यान रखें, जैसे रुई है, कपास, श्वेत चंदन है, और इसके साथ साथ सुगंधित कोई भी खुशबूदार धूपबत्ती है, जो पूजा पाठ का सामान है। रुई आपको काम आती है जोत पत्ती बनाने के लिए मंदिर में, कपूर है काम आता है, धूप काम आती है, घी पूजा के काम आता है दीप जलाने के, है ना, सुगंधित धूप दीप। कोई भी इसमें से कोई भी चीज़ खरीदें, चाहे धूप बत्ती का एक पैकेट खरीदें, रुई खरीदें, घी लें आधी किलो, जितना आपकी सामर्थ्य लगती है, तो किसी भी एक शुक्रवार मंदिर में जाकर के दीजिए। ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः बोलते रहिए मनी मन, और वहाँ पुजारी जी को दे दीजिए या शिवालय में दे करके आप लोग आ जाएं। पूरा दिन शुक्रवार के दिन स्फटिक की सुंदर सी माला आपके पास हो तो पूरा दिन गले में पहनिएगा। शुक्रवार के दिन क्रिस्टल में और खुशबू में शुक्र का वास होता है।
और यदि आप अचार खाने के शौकीन हैं, अचार जो होता है ना, या मुरब्बा, तो आप शुक्रवार के दिन परचेज करें। अचार शुक्रवार के दिन परचेज करें, मुरब्बा है तो वो भी शुक्रवार के दिन आप परचेज करके घर के लिए, बच्चों के लिए, परिवार के लिए लाइएगा। और मुरब्बा तो वैसे भी हानिकारक नहीं होता, स्वास्थ्य की दृष्टि से भी अच्छा होता है। और यदि अच्छी किस्म का अचार है तो वो भी हमें नुकसान नहीं देता है। हमें डराया बहुत गया है। अब देखिए, हमारी माताएं बहनें अब तो बहुत कम अचार ऐसा डालती हैं, लेकिन जो आज भी डालते हैं, पुराने समय की मैं बात करूं, अचार आज का तो बना नहीं है, पहले से अचार की व्यवस्था हमारे देश में रही है। अचार में हम उत्तम किस्म का हींग डालते हैं, अचार में हम हल्दी का प्रयोग करते हैं, अचार में हम कलौंजी का प्रयोग करते हैं, अचार में हम मस्टर्ड ऑयल का प्रयोग करते हैं, अचार में हम अच्छी आम आम का प्रयोग करते हैं। और कितने सारे मसाले, घर का कुटे हुए मसाले अचार में डाले जाते हैं। और जो मसाले हैं ये पौष्टिक होते हैं, स्वास्थ्य की दृष्टि से भी अच्छे होते हैं और खाने को स्वादिष्ट भी बना देते हैं। वो अचार गलत है जो अचार खराब हो और बेहिसाब से हम उसको खाए जाएं। तो अचार खाने से भी मत डरा करें, शुक्र राशि के जातक नहीं, सभी के लिए। भाई अच्छे अच्छे उसमें हम सारी चीज़ें डालते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा वहम डाल दिया गया है कि ये मत खाइए, वो मत खाइए, तो मुझे नहीं लगता आपको किसी तरह से डरने की आवश्यकता है। अंतिम उपाय, शुक्रवार के दिन लक्ष्मी चालीसा या श्री सूक्त का पाठ करिए, ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बरसेगी, आपको लाभ की प्राप्ति होगी। आपके पास चौदह मुखी का अकर अकेला रुद्राक्ष है, शुक्रवार के दिन उसको पहनिए, उससे भी आपको लाभ मिलेगा। नहीं तो केवल नौ मुखी का उत्तम रुद्राक्ष पहनना भी आपके लिए अच्छा रहेगा। और चांदी में मड़वा करके पहनते हैं, क्योंकि शुक्र रजत से भी प्रसन्न रहता है, सोने से भी प्रसन्न रहता है, और शुक्रवार के दिन सोना चांदी पहनना भी आपके लिए शुभ रहेगा। तो साधको रुद्राक्ष पहने, चाहे 114 मुखी पहने, उसे गोल्ड में या चांदी में मड़वा करके पहनते हैं, जिनकी खासतौर से तुला राशि है, आपके लिए शुभ रहेगा। आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। जून का माह ईश्वर की कृपा से अच्छा चला जाएगा। अगले महीने के भी उपाय हम बताने का प्रयास करेंगे, उन्हें आप सुन लेना और कर लेना। हमने मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक के उपाय बताए हैं। आपके मित्रों की या किसी की कोई भी राशि हो सकती है, उनसे भी कहें अपनी राशि के उपाय सुने और उन्हें करें, ताकि उन लोगों को भी लाभ की प्राप्ति हो सके। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
गुरुजी मैं गुवाहाटी से आई हूँ और मैंने टीवी में ही आपका प्रोग्राम देखा था जिसमें आपने मुझे मतलब मैंने सुना था उसमें आपने ह्रीम हमसा सूर्य को देखते हुए बताया था तीन माला करने के लिए।
हाँ जी। हम्म
वो मैंने जब से शुरू किया सॉरी एक शक्ति सी, मैं बहुत मुसीबत में रही हूँ, एक पावर सा मेरे अंदर आया और मैंने मुझे एक नेगेटिविटी दूर हुई और मतलब मैंने ऐसा फील किया कि मैं उस प्रॉब्लम को फेस कर सकती हूँ। और अभी भी मतलब कंटिन्यू है मेरा वो, तब तक शायद जब तक मेरा जीवन रहेगा, जब तक मेरी प्रार्थना पूरी ना हो जाए।
चलिए, बहुत अच्छी बात है।
Thank you so much.
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिलें प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।